काहे कि बुलडोजर बाबा चाप रहे हैं।
आजमगढ़ की जनता ने ठाना है, अरे निरहुआ को मार के भगाना है, अरे निरहुआ को।
वाह। अभी आपने निरहुआ जी को टारगेट किया, ऐसे में आपको डर नहीं लगता?
अरे यार जेकर जे, जेकर जन्म जेल में भइल बा।
से सोचिए कि भारतीय जनता पार्टी के लोग बोलते हैं नारी शक्तिकरण की बात करते हैं।
जी। जी जी बिल्कुल।
आप
कि झूठवन के कहे पे भूलाई गइला निरहू, झूठवन के कहे पे अरे भूलाई गइला निरहू, चापी साइकिलिया त हेराई जइबा निरहू।
ओहो, क्या बात है, वाह।
अखिलेश हुए फरार, निरहुआ
ऐसे में निरहुआ जी कहाँ तक सही हैं?
आपसे मैं बताना चाहूँगा निरहू जी,
हाँ। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोग का फिर से एक और नए वीडियो में। और दोस्तों हम लोग के बीच में Loksabha Chunav आ चुका है और ऐसे में हमारे बीच में मौजूद हैं Birbal Chauhan जी, जो कि जीव विज्ञान के प्रवक्ता भी हैं, और हमारे बीच में मौजूद हैं मल्हनी के आन बान शान gayak Gorakh Yadav जी। आज हम बातचीत करेंगे Loksabha Chunav को लेकर, क्या कुछ इन लोग के बीच में रंजिश है और किसके समर्थन में है और किसको ये लोग सपोर्ट करते हैं। और अभी हाल ही में आप लोग देखे होंगे कुछ दिन पहले किसानी मुद्दा भी चल रहा था, किसान आंदोलन भी हो रहा था ज़ोरों शोरों से, तमाम सारे बॉर्डर को सील कर दिया गया था। इन सभी मुद्दों पे बातचीत करेंगे। सो चलिए आज के इस वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, फेसबुक से इस वीडियो को देख रहे हैं तो ज़्यादा ज़्यादा शेयर करिएगा, Facebook page को Follow नहीं किए हैं तो Follow ज़रूर कर लीजिएगा। बहुत बहुत स्वागत है सर जी आपका इस चैनल पे।
आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद।
जी।
और निश्चित रूप से आपका ये चैनल जो है मुझे बार बार इस तरह से जो है इनवाइट करता है कि आप अपने विचारों को रखिए, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ।
जी जी। जी। जी, ये तो सर आपका प्यार और आशीर्वाद है कि हम आपकी तरफ खींचे और खींचे चले जाते हैं।
जी सर, मैं कहना चाहूँगा जैसे इंट्रोडक्शन में मैं मैं Birbal Chauhan, प्रदेश अध्यक्ष जनवादी पार्टी सोशलिस्ट उत्तर प्रदेश, और मेरा अपना एक विद्यालय से मैं ताल्लुक़ रखता हूँ, लेकिन मैं पॉलिटिक्स में भी विगत चौबीस साल से मैं जो है पॉलिटिक्स में अपना योगदान दे रहा हूँ, समाज की सेवा कर रहा हूँ।
जी। हाँ। जी। अच्छा अच्छा, योगदान दे रहे हैं। जी। अच्छा अच्छा, चलिए बहुत बहुत धन्यवाद।
जी।
अभी हम बातचीत करेंगे दोस्तों उस चर्चा पे भी आखिरकार क्या कुछ इनका विचार विमर्श है। गौरव भैया बहुत बहुत स्वागत है आपका इस चैनल पे।
हृदय की अनंत गहराई से आपका आभार व्यक्त करता हूँ। साथ ही साथ जितने सम्मानित श्रोता भाई बहन वीडियो को देख रहे हैं, मैं सभी के चरण में प्रणाम करता हूँ, आशीर्वाद की कामना करता हूँ।
जी, जैसा कि सर अभी आप लोग तेज़ी से देख रहे होंगे सोशल मीडिया के माध्यम से कि आ, किसानों के ऊपर तमाम सारे अत्याचार हो रहे थे, तमाम सारे ऐसे बॉर्डर को सील कर दिया गया था, किसान दिल्ली में जाकर जो भी उनका मोर्चा था वो नहीं कर पाए और किसानों को प्रताड़ित किया जा रहा था। हालांकि वो लोग अपने बजट को बार-बार लेकर सवाल करते रहते हैं। ऐसे में जो किसान के ऊपर ये सारी समस्याएं चल रही है, क्या वाकई में ये समस्या दूर होनी चाहिए या सरकार किस तरीके से इसको दूर करे, आपकी क्या राय है?
सबसे पहले राहुल जी, मैं ये बताना चाहूँगा, आज आप देखिए देश और प्रदेश की जो ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, इसकी नीति और नियत में बहुत जो है खोटापन है।
हम्म। हम्म। जी। जी जी। अच्छा।
और ये सरकार जो है जब जब उत्तर प्रदेश में आई और जब देश में आई तो ये सरकार किस मुद्दे पर आई?
हाँ।
किसानों के मुद्दे पर आई।
जी जी।
ये सरकार हमेशा किसान को अन्नदाता कहती है।
जी बिल्कुल।
आप बताइए, अन्न नहीं रहेगा तो क्या प्राइम मिनिस्टर क्या खाएगा?
हाँ।
क्या खाएगा?
बिल्कुल सही बात है।
वो सोने का सिक्का खाएगा क्या?
जी बिल्कुल नहीं।
तो जो अन्नदाता है उस पर इस तरह से प्रताड़ना की जा रही है। और जिस देश के अन्नदाता को यानी भगवान की उपाधि दी जाती हो, उस भगवान को अगर आप प्रताड़ित करेंगे तो ईसा मसीह को तो एक ही किल और वगैरह लगा करके उस उनको जो है विध्वंस किया गया, लेकिन यहाँ के अन्नदाता को जो इस तरह से रोड पर कील मारा जा रहा है, रबड़ की गोलियां मारी जा रही हैं, पानी की बौछारें की जा रही हैं, क्या यही यही संवेदना है?
जी। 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 जी।
यही हिंदुस्तान की प्रधानमंत्री जी की संवेदना है?
जी।
यही यहाँ के गृह मंत्री जी की संवेदना है कि हिंदुस्तान का अन्नदाता पर जिसके द्वारा उपज किए हुए बीज भंडार के द्वारा अपने को पोषित करते हैं और उन्हीं पर जो इस तरह से लाठियाँ बरसा बसाते हैं, ये कहाँ का नीति नियम है?
जी। जी।
ये भारतीय संविधान तो ऐसा नहीं कहता।
जी जी। अच्छा, अगर वही बात करें, अगर ये भाजपा सरकार नहीं होती, अगर किसी और की सरकार होती, क्या किसानों के ऊपर ऐसी कोई समस्या आती?
जी जी, आपने बहुत अच्छा कहा।
जी।
हमारी लड़ाई हमारी लड़ाई भाजपा सरकार से इसलिए है, अब तक जितनी सरकारें बनी, जितनी सरकारें बनी, भारत सरकार की सरकार बनी, लेकिन ये सरकार जो बनी है मोदी की सरकार बनी है।
हाँ। हम्म। हम्म। जी। जी बिल्कुल।
आप बताइए, मोदी मोदी एक व्यक्ति है और प्रधानमंत्री एक लोकतंत्र है, तो प्रधानमंत्री पद लोकतंत्र को संबोधित करता है, न कि मोदी के लिए।
हाँ। जी जी।
तो जब मोदी की सरकार है, ऐसे में मैं कह रहा हूं कि भाजपा की सरकार है।
जी। जी।
तो इसके पहले भी जितनी सरकारें रही हैं, आदरणीय मनमोहन सिंह जो अर्थशास्त्री थे, उन्होंने तो बहुत बढ़िया काम किया, लेकिन उनके सामने भी हम लोगों ने जो है किसान को लेकर के, शिक्षा को लेकर के, बेरोजगारी को लेकर के अनेक पहलुओं पर हम जो है, जो हमारे हिंदुस्तान की जो बेरोजगारी से जूझ रहे नौजवान हैं, उनको लेकर के शिक्षा नौकरी चाकरी में हम लोग लड़ाई लड़ते रहे हैं।
हाँ। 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 जी।
तो ये डेमोक्रेसी की जो बात है, जो प्रत्येक नागरिक को मिलना चाहिए, जो भगत सिंह और सुभाष चंद्र बोस नेताजी और आपके जितने सरदार वल्लभ भाई ने जो एक सपना देखा था कि हिंदुस्तान के प्रत्येक नागरिक तक जो है जनमानस तक हिंदुस्तान की अर्थव्यवस्था से लेकर सामाजिक व्यवस्था, राजनीतिक व्यवस्था, उनकी शिक्षा, स्वास्थ्य, ये सारी व्यवस्थाएं जो है मिलनी चाहिए, इसलिए हम लोग संघर्ष करते रहे।
जी। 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 हम्म।
लेकिन ये मोदी की सरकार है, इसलिए मैं कह रहा हूँ भाजपा की सरकार है।
अच्छा ये बताइए, मोदी सरकार में आपको लगता है किसान आंदोलन ही गलत है या जो और तमाम सारे आंदोलन होते हैं वो भी गलत है?
आप जरा ये सोचिए, आप गहराई से सोचिए कि भारतीय जनता पार्टी के लोग बोलते हैं नारी शक्तिकरण की बात करते हैं।
हाँ। जी। जी जी बिल्कुल।
आप गहराई से अध्ययन करिए कि आज आप नारी सशक्ति की बात करते हैं, लेकिन आपके भारत के प्रधान first prime minister PT Nehru ने डिस्कवरी ऑफ the India में सीधे लिख दिया है कि a boy education is a person education but a girl education education entire of the family education.
जी। ji. जी।
उन्होंने कहा कि मैं पढ़ाऊँ तो ये मेरी शिक्षा है, लेकिन बिटिया बहन सबको पढ़ाइए, नारी को पढ़ाइए, तो पूरे भारत, पूरे विश्व, पूरे हिंदुस्तान की जो है शिक्षा है। तो ये तो बहुत पहले से चली आ रही है। इन ये लोग बोलते हैं कि यत्र नारी रमनते तत्र देवता, जहाँ नारी की पूजा होती है वहाँ भगवान निवास करते हैं।
जी।
आप गहराई से अध्ययन कराइए, जो विदेशों में जाकर के अपने बल पौरुष आत्मबल को मजबूत करके रानी लक्ष्मी की सरीखे जो है विदेशों से गोल्ड मेडल को जीता करके जो हमारी हमारे देश की बहाने खेल ओलंपिक वगैरह में जा करके इस हिंदुस्तान को मेडल दिलाने का काम किया, जो पूरे विश्व में एक जो है इनका एक झंडा गाड़ने का काम किया। आज उन्हीं बहनों को देखिए, ब्रजभूषण शरण जैसे व्यक्ति किस तरह से जो उनके साथ लूट करता है।
जी बिल्कुल।
तो कहाँ है आपका नारी सशक्तिकरण?
जी बिल्कुल, मतलब ये तमाम सारे सवाल आप सरकार के खिलाफ उठा रहे हैं। ऐसे में सर टाइम आ चुका है उनको दिखाने का कि आपने कितना नेक काम किया है और किस तरीके से किसानों किस तरह से नारी सशक्तिकरण हो रहा है।
जी जी,
ऐसे में हम बात ये करना चाहेंगे, अभी आ, हम लोग के बीच में Loksabha Chunav आ चुका है, ऐसे में आप किसकी सरकार को चुनना पसंद करेंगे?
बहुत अच्छी बात आपने कहा।
जी।
हम हम जो है एक समाजवाद की स्थापना जो डॉक्टर राम मनोहर लोहिया से लेकर के, अंबेडकर से लेकर के और छेदीलाल से लेकर के, एल आर नाइक से लेकर, मुंगेरी लाल से लेकर के, बिंदेश्वरी प्रसाद से लेकर के, जो हिंदुस्तान में समाजवाद, जनवाद, भगत सिंह का जो दर्शन है, उस दर्शन के साथ हम लोग हैं।
हाँ। जी।
हम लोग हमेशा जो है समाजवाद के पक्ष में रहते हैं। और हमारा अभी आपने देखा होगा, बलिया से मैंने पैदल यात्रा किया था, लेकिन देवरिया का कांड होने के नाते मैंने वहाँ अनशन किया। और जब देवरिया में जब अनशन किया तो ये उत्तर प्रदेश की सरकार हमें तीन दिन सलाह देश देश की सलाखों में हमारे डॉक्टर साहब को हमको जो है रखती है। तो हम जो हैं समाजवाद के साथ हैं, हम महागठबंधन के साथ हैं, हम हमेशा महागठबंधन के साथ रहेंगे और माननीय अखिलेश जी के साथ हमेशा हैं और रहेंगे और निश्चित रूप से तब तक रहेंगे जब तक देश से इस तरह से कुशासन को चलाने वाले लोग इस देश की गद्दी पर बैठे रहेंगे।
जी। ऐसे में एक सवाल और उठता है कि आपने अभी जिक्र किया हम समाजवाद सरकार के साथ रहेंगे, अच्छी बात है, आप साथ रहिए, रहना भी चाहिए।
जी जी,
आ, लोगों का ऐसा सवाल है कि समाजवादी पार्टी गठबंधन क्यों की, वो अकेले क्यों नहीं आ, इस मैदान में आ सकती थी?
आप जरा गहराई से सोचिए, दूसरों की बुराइयों को देखने में लोगों को बड़ा मजा आता है।
जी जी, ऐसा लोगों का सवाल है, मैं नहीं कर रहा हूँ।
नहीं नहीं, दूसरों की बुराइयों को देखने में बड़ा मजा आता है। आप बताइए, पैंतालीस पार्टी भारतीय जनता पार्टी के साथ है केंद्र में, उन्हें तो कोई नहीं कर रहा है।
जी। जी।
और हम लोग जो है बीस बाईस पार्टियों का एक महागठबंधन, महाकुंभ का जब निर्माण करिए तो उनको जो है किरकिरी लग रही है। तो हम कह रहे हैं उनको क्यों नहीं लोग कहते हैं?
तो हम लोग आपस में जो जितने समाजवाद, जनवाद, जो हमारा दर्शन है भगत सिंह का या लोहिया जी का या मा-, स्वर्गीय माननीय दादा मुलायम सिंह यादव जी का, ये, ये जो दर्शन है इनके साथ हमारा अपना विचार है, इसलिए हम लोग मा-, गठबंधन किए हैं।
जी बिल्कुल। अभी हाल ही में हमारे यहाँ एक महोत्सव चल रहा था, जौनपुर महोत्सव।
जी।
उस महोत्सव में हालांकि मैं भी गया हुआ था, वहाँ पे हमने निरहुआ जी से सवाल किया।
जी। जी।
वो आजमगढ़ के भावी संसद भी हैं, वर्तमान में भी हैं।
जी।
उनसे हमने ये सवाल किया, अभी प्रमोद यादव जी की निर्मम हत्या कर दी गई, हालांकि वो भाजपा के मंत्री भी रह चुके हैं।
जी। हाँ।
और जब मैंने उनसे ये सवाल किया तो उन्होंने कहा मुझे इसके बारे में बिल्कुल कुछ पता ही नहीं है। उनका ऐसा बयान है, हालांकि वो क्लिप भी मेरे पास है, मैं आप लोग को दिखाना चाहूँगा।
की ढेर सारे शो उनकी बहुत ज़रूरत
जी साहब, प्रमोद मर्डर जी के ऊपर आप क्या कहना चाहेंगे? प्रमोद मर्डर, प्रमोद जी की निर्मम हत्या कर दी
और थोड़ी सी देर में परफॉर्मेंस भी स्टार्ट होगी।
ये थोड़ा
गई, उस पर
अभी हमारे साथ
ये पब्लिक
आप क्या कहना चाहेंगे?
मंच पर
इधर
अब चलिए बाद में करिएगा, सांस्कृतिक कार्यक्रम में फिर ले लीजिएगा उत्तर।
पता नहीं हमको क्या जानकारी नहीं।
चलिए, ये सांस्कृतिक कार्यक्रम है, राजनीतिक बात बाद में।
परफॉर्मेंस आप सभी के सामने दी।
उसके बाद जब उन्होंने कहा हम यहाँ पे महोत्सव में आए हैं, मैं राजनीतिक बात पे बिल्कुल भी चर्चा नहीं करूँगा। जब वो मंच पर चढ़ते हैं, उनका एक गाना उन्होंने गाया अपने ही माध्यम से कि आ, मैं आपको उस गाने की लाइन बताना चाहूँगा। उन्होंने गाया कि आ, आ, नहीं अखिले हाँ अखिलेश हुए फरार निरहुआ डटल रहे, ऐसा उन्होंने मंच पे चढ़ के इस गीत को गाया।
अखिलेश हुए फरार, निरहुआ डटल।
जबकि उन्होंने जब मैंने ये चर्चा किया प्रमोद जी की निर्मम हत्या कर दी गई, इस पे आप क्या कहना चाहेंगे, वहाँ के पुलिस प्रशासन द्वारा और उनके द्वारा कहा गया मैं राजनीतिक मुद्दों पे भी बिल्कुल बातचीत नहीं करूँगा। ऐसे
कि अखिलेश हुए फरार, अखिलेश हुए फरार, निरहुआ टकल रहे। अखिलेश हुए।
में निरहुआ जी कहाँ तक सही हैं?
आपसे मैं बताना चाहूँगा, निरहू जी, निरहू जी जो माननीय अ-, माननीय बड़े भैया अखिलेश यादव जी के बीच पूर्व मुख्यमंत्री जी को ऐसा बोले हैं, तो निश्चित रूप से निरहू की जो मानसिक विकृतियां आ चुकी हैं और वो समय आ रहा है।
हाँ। जी जी। जी जी। जी।
और जो निरहू, निरहू एक जो जिसको आप एक्टर या हीरो कहते हैं, जो कि सांसद पद पर जाकर बढ़े, मैं भी उसी तरह का हूँ, मैं भी एक म्यूजिक मैन हूँ, मैं निरहू के साथ और उनका संचालन भी किया हूँ, मैं जानता हूँ।
जी जी। जी। जी बिल्कुल। हाँ।
तो निरहू को शायद पॉलिटिक्स के विषय में बिल्कुल संज्ञानता नहीं है।
जी।
और आप क्यों ना वो कहें कि मुझे नहीं मालूम है किसी की हत्या हुई है, इसलिए नहीं मालूम है, वो फिल्म बनाते हैं, फिल्म में जो मरता फिर जिंदा दिखलाई पड़ता है, तो उनकी निगाहों में तो यही रहा होगा कि कोई स्वप्न है, किसी का हत्या हुई है।
जी। जी जी। जी।
तो ऐसे व्यक्ति की बात मत मेरे सामने करा करिए भैया, जिसको मालूम ही नहीं है समाज का शोषण हो रहा है कि नहीं हो रहा है, तो उनको लग रहा है कि वही फिल्म चल रहा है, फिर फिल्म समाप्त होगा, फिर लोग जिंदा हो जाएंगे।
कहीं ना कहीं सर आप सुल्तानपुर से बिलोंग करते हैं, वहाँ से समाजवादी पार्टी ने किसको टिकट दिया है?
देखिए, मैं सुल्तानपुर का रहने वाला हूँ। हमारा युवा नेता अरुण कुमार वर्मा, जो अभी टिकट की दावेदारी में अग्रसर हैं।
हाँ। अच्छा।
हालांकि मेरा ये कहना अनुचित है, मैं महागठबंधन में हूँ और मैं माननीय अखिलेश जी के साथ हूँ और हम जो है कांग्रेस का जो गठबंधन हमारा है हम उसमें हैं। आम, जो भी सेलेक्ट करके समाजवादी पार्टी जिनको भी भेज देगी हम उनको जिताने का प्रयास करेंगे। और ये आपसे कहना चाहेंगे कि मौत का बेरहम हम भाजपाइयों को, हम भाजपाइयों के इतिहास को बदल देंगे।
जी। हाँ। जी।
किया है जो उसने पाप उसको हम पुण्य से बदल देंगे।
जी।
हम लोग कर लिए हैं अपनी बाहों पर भरोसा, वो तो सुल्तानपुर की धरती है, पूरा हिंदुस्तान बदल देंगे।
क्या
या हम लोग जो है एकदम अडिग हैं और निश्चित रूप से समाजवाद जनवाद दर्शन का जो है सरकार बनाएंगे।
बिल्कुल, आपकी बात और विमर्श से ऐसा लग रहा है इस बार आप परिवर्तन जरूर करेंगे। चलिए इस बार देखने को मिलेगा क्या कुछ परिवर्तन होता है। गोरख भैया, मैं सबसे पहले आपसे ये कहना चाहूँगा कि जिस तरीके से निरहुआ ने भरे मंच पे जवाब दिया है माननीय अखिलेश यादव जी का, आप किस तरीके से निरहुआ जी को जवाब देंगे? गीत के लाइन के साथ होना चाहिए।
पहली बात तो निरहू जी के पास सेंस नहीं है, वो नॉन सेंस है, ठीक है।
जी। जी। जी।
और निरहू जी कान खोल के सुना तू,
हाँ।
ई लोकसभा तिहत्तर है और हमार मल्हनी विधानसभा लगेला और तुम्हें गाजीपुर ना, तोरे गाजीपुर वाले तुम्हें खुद ही मार्ग भगा दिए हैं।
हम्म।
इतकी पार तुम्हारा आजमगढ़ से पत्ता गोल बा। मेरी लाइनें क्या है कि झूठवन के कहे पे भूलाई गईला निरहू, झूठवन के कहे पे अरे भूलाई गईला निरहू, चापी साइकिलिया त हेराई जइबा निरहू, चापी है आजमगढ़िया त हेराई जइबा निरहू।
हाँ, क्या लाइन है? ओहो, क्या बात है, वाह,
तो इतकी पार इनकर काम खत्म बा। और एक लाइन क्या है, आजमगढ़ की जनता ने ठाना है, आजमगढ़ की जनता ने ठाना है, अरे निरहुआ को मार के भगाना है, अरे निरहुआ को यहाँ से भगाना है।
क्या है, क्या ठाना है, वाह, ओहो,
और एक लाइन का है कि निरहुआ निकन कैले रे, अरे निरहुआ निकन कैले रे, अहिरन के सोरा उखड़ले निरहुआ निकन कैले रे, जकरे साथे रमाकांत चचा हर ओ कर के का बिगाड़ी रे, हर ओ कर के का बिगाड़ी, अब की हारत जइबे रे।
का है, ओहो, वाह, वाह रे गोरख भाई। अच्छा,
इतने ना एक बारी विधना के लेखनी मिटावत रहन, अब एतकी पार ई अपन ऑटोमेटिक ही जाला सरंगी गुदरी बांध के लेके चला जाइए।
हाँ, अच्छा गोरख भाई, एक बात बताइए, आप इतने धड़ल्ले से आ, समाजवादी पार्टी का प्रचार प्रसार करते हैं, वहीं कहीं ना कहीं आप किसी न किसी को भी टारगेट कर लेते हैं। अभी आपने निरहुआ जी को टारगेट किया, ऐसे में आपको डर नहीं लगता?
अरे यार, जेकर जे, जेकर जन्म जेल में भइल बा तो हमने का करे डराई कि चढ़ा है नशा समाजवादी, कि चढ़ा है नशा समाजवादी, जिसका बखान सरे आम करेंगे और लहू का एक एक कतरा अपने महबूब नेता अखिलेश यादव जी के नाम करेंगे।
हाँ। हाँ। वाह।
तो हमने डरीला ना, सीधा सीना पे चढ़ के गीत गावेल के काम करीला।
वाह। अच्छा अच्छा।
और इतने ना निरहु के तो नसीब बहुत अच्छा रहल कि जौनपुर महोत्सव में हम ना पहुँच रहली।
हाँ। हाँ। कहीं ना कहीं आपको बता दें, जब ये शुरुआत हुई उनको भरी पब्लिक के बीच में से एक चिट्ठा दिया जाता है। हालांकि वो भी क्लिप मेरे पास है, मैं दिखाने का प्रयास करूंगा आप लोग को। उस चिट्ठे को पहले तो उन्होंने रख लिया, उसके बाद उन्होंने जिक्र किया, मैं अक्सर कहीं जाता हूं तो मुझे समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ताओं द्वारा ही ऐसी लिस्ट मिलती है। जब उन्होंने पढ़ा तो उसमें लिखा गया था, हालांकि मैंने नहीं मैंने नहीं देखा था, ना ही उन्होंने पब्लिक को दिखाया था, वो खुद स्वयं पढ़े। अब क्या वो सच सही पढ़े या झूठ पढ़े, ये इसकी मैं पुष्टि नहीं कर सकता हूँ, लेकिन उसमें उन्होंने ये कहा कि इसमें लिखा हुआ है कि हम बेरोज़गार हैं, हमें रोज़गार चाहिए। उन्होंने सीधा सवाल उठाया कि अभी हमारी सरकार सिर्फ नौ साल ही चली हुई है और आप इतने में ही कह रहे हैं हम बेरोज़गार हैं, इससे पहले आप कहाँ थे? और इस चक्कर में आपको बता दें, माननीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जी को खूब ज़्यादा उन्होंने लपेटे में लिया था।
अरे
काहे कि बुलडोजर बाबा चाप रहे हैं। कुछ आया ला देख ली, पता ना कहीं समाजवादी पार्टी का ना अगर होगा कुछ पढ़ ले होगा। चुनाव का टाइम है ना भाई। हाँ एकदम वही वहीं से आ गए भैया, बहुत बढ़िया। भैया का कहना है कि देखा इस पे चर्चा होनी चाहिए और केहू चर्चा करे चाहे ना करे। दोस्त कहाँ गिला जो धमौला, हाँ केहू चर्चा करे या ना करे, हम ही बगल में आजमगढ़ रहीला, हमसे आगे जितना एक पर चर्चा करे कोई कर लिया, ठीक ना। भैया कथो तेरह साल से बेरोजगार है, मोदी जी नौ साल से वहीं करे पहले वहां क्या करते।
यार देखा चट्टू लोगन ना एन जैसे बेपेनिक लोटा ना होला त ई जो निरहु हवे ना, ई वही में के चट्टू हमें।
हाँ हाँ।
इनके जब क्यों ना जानत रहन तो भैया के देन हो, माननीय अखिलेश यादव जी का देन है जो इन्हें लोग जाने। और इतने ना, इतने ना, ये एक नंबर के मतलब ये जान लीजिए कि जो अपने के नहीं हुआ तो वो गैर का क्या होगा।
हाँ।
और एक बात राहुल भैया जी मैंने सुना था, प्रमोद यादव जी को गोली लगी, इनको नहीं पता है।
हाँ, क्या? जी। हाँ।
जब इनके ही पार्टी के कार्यकर्ता को गोली लग रही है, इनको नहीं पता है।
जी, सवाल तो उठता है।
आ? और अभी देखिए आजमगढ़ में वो जो एक बालिका खत्म हुई थी स्कूल में, अब ये जान लीजिए उस समय ये क्या कह रहे थे कि हम नहीं थे, हम दिल्ली में थे।
जी जी बिल्कुल, स्कूल में ही बिल्डिंग से कूद गई थी वो। जी।
अब भाई इनकरे
कहीं ना कहीं उनके ही सांसद की बात, उनके आजमगढ़ सांसद की ही बात थी, उनको इस पे एक्शन लेना चाहिए था।
एक्शन, ये एक्शन वाले हईबे ना करें, ये भौकाल वाले हैं सिर्फ।
हाँ।
अगर इनके घर यही चीज हुआ होता तो ये दिल्ली से आजमगढ़ पहुंचने में कितना टाइम लगता भैया?
जी बिल्कुल,
हम्म, कुछ भी नहीं लगता।
आज तक न्याय नहीं मिला।
नहीं मिला है उन।
और प्रमोद भैया को गोली लगी है ना, उनको भी न्याय नहीं मिलेगा, क्योंकि ये लोग ऐसे हैं ना, यहाँ के बात तो वहाँ, यहाँ के बात तो वहाँ, बेपेनी के लोटा कभी यहाँ ढलकी है कभी वहाँ ढलकी है।
अच्छा।
और रही बात, हाथी चली जात कुत्ता भूकत रहते हैं, इनके भूखे से कुछ काम न चले। इतकी पारे ये आजमगढ़ जैसे लतमरुआ ना भगाई जाते मार के, वैसे इतकी पारे इनकर जाइए।
जी जी जी। अच्छा, चलिए चलिए, आपकी आवाज़ ज़रूर बुलंद होगी और इस बार बिल्कुल असर दिखेगा, कुछ ना कुछ परिवर्तन ज़रूर होगा। बाकी आप लोग कहाँ तक सहमत है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ज़्यादा कुछ नहीं कहते हुए दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं पे करते हैं समाप्त। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ किसी नए टॉपिक पे।